जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो अभी तक अपन ने क्या क्या पढ़ा है उसका एक बार ब्रीफ रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले मैट्रिक्स क्या होता है, उसके टाइप कितने होते हैं, उसके बाद आपको मैंने कल जो सिखाया था प्रीवियस वीडियो में, वो आपको मैंने सिखाया था कि आप उसका क्या क्या सीखा था आपने। देखिए माइनर कैसे निकालते हैं, कोफैक्टर कैसे निकालते हैं, एडजॉइंट कैसे निकालते हैं और इनवर्स कैसे निकालते हैं, ये सब मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में सिखाया था। अब अपन बात करते हैं आगे एलिमेंट्री ऑपरेशन या ट्रांसफॉर्मेशन की। ठीक है, एलिमेंट्री ऑपरेशंस। देखिए आपके दो टाइप के एलिमेंट्री ऑपरेशंस होते हैं, आप ट्रांसफॉर्मेशन बोल सकते हैं, ऑपरेशन बोल सकते हैं, जो मैट्रिक्स में यूज होते हैं। एक होता है एलिमेंट्री रो ऑपरेशन और एक होता है एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन। ठीक है, देखिए आप मेरी बात ध्यान से सुनना, रो और कॉलम को अपन कैसे एडजस्ट करते हैं वो मैं आपको सिखाता हूं। देखिए जैसे एक आपका मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स आपका दिया हुआ है one three four two three two six, कुछ भी ले लेते हैं इधर, टू सिक्स एट और वन फोर थ्री। ठीक है, इतना अच्छा थ्री बना अपना, देखो चलिए थ्री। ठीक है, अब देखिए ए होती है आपकी रो और ए होते हैं आपके कॉलम। ठीक है, अब मैं आपको ये बताता हूं कि इसमें कितने अपन रूल या रो फाइंड कर, मतलब जो रूल होते हैं वो अपन अप्लाई कर सकते हैं। देखिए सबसे पहला इंटरचेंज रो और column with each other. Row column से इंटरचेंज नहीं होगी, रो रो से इंटरचेंज होगी और कॉलम कॉलम से इंटरचेंज होगा। मतलब क्या हुआ कि अभी ये कॉलम है, मैं इस कॉलम को इधर रख सकता हूं और इस कॉलम को इधर रख सकता हूं, इंटरचेंज कर सकता हूं मैं। कोई भी एक रो है, जैसे मैंने इस रो को लिया, मैंने रो वन को मैं रो टू से या रो थ्री से इंटरचेंज कर सकता हूं, मतलब रो को मैं रो से इंटरचेंज कर सकता हूं, कॉलम को कॉलम से इंटरचेंज कर सकता हूं, इसमें कोई समस्या नहीं है। ठीक है, अब आगे इसमें दूसरा बात करते हैं कि एडिशन और सब्सट्रैक्शन। मतलब क्या हुआ आपका, सुनिए, आप किसी भी रो से किसी भी रो को पूरी रो जाएगी, तीनों एलिमेंट या दो एलिमेंट जितने भी एलिमेंट देंगे उस पूरे ऊपर वाली रो से या नीचे वाली रो से, मतलब जिस रो को अपन जिस रो से माइनस कर सकते हैं या किसी भी रो से प्लस कर सकते हैं, वो पूरी की पूरी रो के जितने एलिमेंट होंगे करस्पॉन्ड उसी उतने ही आपके उस प्रीवियस रो में हर एक एलिमेंट एक दूसरे से एडिशन हो सकता है, सब्सट्रैक्शन हो सकता है, ठीक है। इसमें तीसरा एक और चीज है कि जरूरी नहीं है कि देखो आ, अपन बात करते हैं जैसे इधर वन लिखा हुआ है, इधर टू लिखा हुआ है, मुझे इधर जीरो बनाना है अगर, तो मैं क्या करूंगा भाई, दो बार माइनस नहीं करूंगा उसको, मैं सीधा लिख दूंगा आर टू में प्रॉपर्टी लगाता हूं, R two minus two R one, ठीक है। टू आर वन का मतलब क्या हुआ, उधर ऊपर माइनस मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं अलग से, मल्टीप्लाई करने के बाद अपन माइनस कर रहे हैं, वो नीचे अलग से दिखेगा, ऊपर नहीं करना अपन को माइनस, ठीक है। मतलब ऊपर वाली जो रो रहेगी पूरी वन थ्री और फोर, तो उसमें ऑटोमेटिक टू से मल्टीप्लाई होने के बाद माइनस करेंगे, तो मतलब तीनों एलिमेंट को अपन को दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, उसके बाद माइनस होगा। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। चलिए ठीक है, एक सेकेंड स्टूडेंट, एक सेकेंड, सॉरी स्टूडेंट थोड़ा इंटरप्शन आ गया था, ठीक है। तो मैं क्या बता रहा था आपको कि कोई भी अपन उसको एडिशन सब्ट्रैक्शन या मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, डिवीजन कर सकते हैं। मुझे देखिए एक जैसे एक एग्जांपल बताता हूं कि अगर मुझे इधर टू है, इधर सिक्स है और इधर एट है, तो मैं इधर क्या कर सकता हूं, देखिए आर टू में मैं क्या लिख सकता हूं, R two divided by two, तो जितने भी are to के जो तीनों एलिमेंट हैं वो ऑटोमेटिक आपके दो से डिवाइड हो जाएंगे, उसके बाद जो आंसर आएगा वो अपन अगले उसमें लिखेंगे, ठीक है। चलिए बात करते हैं आगे, जो रहेगा आपका Gauss Jordan method. Gauss Jordan method किस लिए यूज होती है, इनवर्स फाइंड करने के लिए, ठीक है। इनवर्स फाइंड कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता हूं। इसकी आपको प्रोसेस है, दो प्रोसेस आप बिल्कुल ध्यान रखना। सबसे पहले ये एक यूनिट मैट्रिक्स होता है। यूनिट मैट्रिक्स क्या होता है, देखिए यूनिट मैट्रिक्स होता है कि आपके जो भी डायगोनल प्रिंसिपल डायगोनल होगा वो वन होगा, बाकी सारी वैल्यू जीरो होंगी। वो आपका डिपेंड करेगा कि अगर आपका मैट्रिक्स थ्री बाय थ्री का है तो आपको थ्री बाय थ्री का यूनिट मैट्रिक्स लिखना पड़ेगा, और अगर आपका मैट्रिक्स टू बाई टू का है तो उसमें आपको टू बाई टू का मैट्रिक्स लिखना पड़ेगा। मतलब जो आपके मैट्रिक्स का ऑर्डर होगा वही ऑर्डर आपका यूनिट मैट्रिक्स का होगा, ठीक है। चलिए एक मैं आपको सीधा एक एग्जांपल लेता हूं, उससे आपको Gauss Jordan Method आपको समझाऊंगा। उसके पहले आपको दूसरा जो रहेगा आपका प्रोसेस वो बताता हूं, सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। देखिए सबसे पहला जो आपका मैट्रिक्स है उत-, उसके ऑर्डर का ही एक यूनिट मैट्रिक्स लेना है। दूसरा आपका जो मैट्रिक्स होगा उसको आपको convert matrix into unit matrix, मतलब क्या हुआ आपको, देखिए आप बात समझिए, आपका एक मैट्रिक्स दिया है, आपको बोला है उसका इनवर्स निकालना है, तो मैंने जैसे थ्री बाई थ्री का एक मैट्रिक्स दिया है, उसके करस्पॉन्डिंग में आपका थ्री बाई थ्री का एक यूनिट मैट्रिक्स लिख लिया। तो अब जो रो और कॉलम ऑपरेशन में जो अपना मैट्रिक्स दिया था उसमें लगाऊंगा, वही रो और कॉलम ऑपरेशन आपके यूनिट मैट्रिक्स में लगेंगे। इससे क्या होगा कि आपका जो मेन मैट्रिक्स दिया था वो आपका यूनिट मैट्रिक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, और जो यूनिट मैट्रिक्स था वो आपका जो मैट्रिक्स बनेगा उसी को आप इनवर्स बोलेंगे। एक क्वेश्चन करते हैं तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन क्या है आपका, एक मैट्रिक्स है one one three one three minus three minus two minus four minus four, ठीक है। ये मैट्रिक्स दिया हुआ है, इसका फाइंड करना है आपको, फाइंड ए इनवर्स, मतलब उसका इनवर्स फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, जो भी ये मैट्रिक्स दिया है उसके करस्पॉन्डिंग में आपको क्या लिखना है, यूनिट मैट्रिक्स लिखना है। देखो minus two three minus three minus four और माइनस फोर, ठीक है। उसके करस्पॉन्डिंग में ऐसे डॉट लगाना है और उसके करस्पॉन्डिंग में थ्री बाई थ्री का आपको यूनिट मैट्रिक्स लिखना है, ठीक है। तो अब जो रो वन होगी वो क्या होगी, ये पूरी रो वन होगी, रो टू ये पूरी होगी। मैं जो जो ऑपरेशन इस रो में लगाऊंगा वो इस रो में लगेंगे, और जो इस रो में लगेंगे वो इस रो में भी लगेंगे, ठीक है। इस, इस रो नहीं बोल रहा हूं, इस रो अलग अलग है, ठीक है ना, नहीं तो आप बोलो कि मैं इस रो लगा रहा हूं इधर, ठीक है ना। चलो सबसे पहले देखो, आपको इधर वन चाहिए था, इधर वन है, इधर इन दोनों में जीरो चाहिए, आप एक साथ दो ऑपरेशन लगा सकते हो, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, पहले रो टू में ऑपरेशन लगा रहा हूं भाई, देखो इधर वन है इधर वन है, इन दोनों को माइनस करूंगा इधर जीरो बन जाएगा। रो टू में ऑपरेशन लगेगा R two minus R one, और तीसरा ऑपरेशन में किस में लगा, दूसरा ऑपरेशन किस में लगाऊंगा, रो थ्री में लगाऊंगा। रो थ्री में ऑपरेशन क्या लगाना है भाई, रो थ्री में से अगर देखो इधर माइनस इधर प्लस, तो इन दोनों को मैं जोड़ूंगा, कितना जोड़ना है, इधर दो है तो इधर दो जोड़ना पड़ेगा मुझे, तो टू आर वन।
ठीक है, तो देखो आर वन तो आपकी चेंज हुई नहीं, तो मैं आर वन को पूरा का पूरा जो कहता हूँ लिख लेता हूं अभी तो फिलहाल में वन जीरो जीरो। अब मैं आर टू में से आर वन माइनस करता हूं, देखो वन माइनस वन कितना हो गया जीरो, थ्री माइनस वन कितना हो गया टू, माइनस थ्री और थ्री तो माइनस माइनस हो जाएगा उधर, इधर तो माइनस सिक्स हो जाएगा इधर। अब देखो इधर जीरो माइनस वन तो माइनस वन हो गया, वन माइनस जीरो वन हो गया, और इधर जीरो माइनस जीरो इधर जीरो ही रहा। अब आर थ्री में मुझे टू are to जोड़ना है, तो देखो टू are to मतलब are to में टू का मल्टीप्लाई हुआ तो two, two minus two zero हो गया। इधर कितना है भाई two minus four plus two तो माइनस टू हो गया, इधर माइनस फोर प्लस सिक्स हो गया तो इधर कितना बचा टू बचा। ठीक है, चलिए इधर देखो टू है, इधर जोड़ेगा होता तो टू आ गया, इधर जीरो ही रहा और इधर वन ही रहा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम आगे क्या होगा। देखो इधर तो मेरे जीरो बन गए, इधर इन दोनों में जीरो चाहिए मुझे, इन दोनों में जीरो चाहिए ना मुझे। तो देखो सबसे पहले मैं सी टू में ऑपरेशन लगाऊंगा, C two minus C one, और दूसरा ऑपरेशन लगेगा सी थ्री में, तो C three minus three C one. ठीक है ना। तो देखो आपका जो रहेगा वो क्या आएगा, सी वन तो जो तो लिख दिया वन जीरो जीरो, इधर क्या हुआ आपका, देखिए जीरो हो गया, इधर कितना हुआ टू ही रहा और इधर कितना रहा माइनस टू रहा, इधर कितना हो गया थ्री माइनस थ्री जीरो, इधर माइनस सिक्स ही रहा और इधर टू ही रहा। ठीक है, आपके सेम ऑपरेशन इधर लगेंगे, तो देखो one minus one two zero one zero, C two में लगेगा, सॉरी सी टू में लगाना है ना, सी टू में लगेगा तो सी टू में आपका क्या लगना है, C two minus C one, तो इधर माइनस वन हुआ, इधर माइनस माइनस प्लस टू हुआ और इधर zero minus two minus two हुआ। सी थ्री में आपका C three minus three C one, तो three zero minus three minus three हो गया, one minus minus plus three plus three हो गया, और इधर आपका one minus six minus five हो गया। अब आप देखिए एक चीज, मैं आपको इधर एक चीज इधर ही करता हूं। देखो मुझे इधर वन चाहिए और इधर वन चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, दो ऑपरेशन लगाता हूं। आर टू में लगाया मैंने R two divided by two और आर थ्री में लगाया R three divided by two. तो देखो इधर इधर भी वन हो गया, इधर भी वन हो गया, तो मैं इधर ही आपका लिख देता हूं, इधर वन हो गया, इधर माइनस थ्री हो गया, इधर माइनस वन हुआ और इधर वन हुआ। अब एक चीज आप नोटिस करना, कि अब देखो मुझे इधर जीरो चाहिए और इधर आपका जीरो चाहिए, ठीक है। तो आप क्या करोगे, सॉरी मैंने कुछ गड़बड़ किया है क्या, हाँ सॉरी एक चीज अपन ने गड़बड़ की है। देखिए इधर क्या हुआ था, टू सी थ्री में थ्री सी वन जोड़ा था ना, हाँ ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। हम्म, मैं देखता हूँ एक सेकंड, मैंने कुछ गड़बड़ की है क्या। थ्री टू ओके ठीक है। देखो मैं इन दोनों को जोड़ देता हूं, आर टू और आर थ्री को, इन दोनों को मैं जैसे ही जोड़ूंगा तो देखो वन प्लस वन इधर जीरो हो जाएगा, इधर माइनस थ्री प्लस टू तो माइनस वन होगा, माइनस अपन कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो चलिए जो आपका बनेगा डिटर्मिनेंट वो मैं इधर लिख रहा हूं, देखो इधर कहाँ गया, नीचे है ना वो, ठीक है इधर जी आ गया, ठीक है। अब देखो इधर क्या बन रहा है, one zero zero one minus one minus three, R two में लगाना था ना तो उधर वन हो गया था, ठीक है। जीरो वन माइनस थ्री आपका माइनस वन टू थ्री, इधर देखो जीरो, इधर इन दोनों को मैंने जोड़ा तो वन माइनस वन इधर जीरो हो गया, इधर कितना हो गया माइनस वन हो गया, ठीक है। इधर कितना हुआ आपका, देखो सब में इधर मैंने टू कॉमन लिया था ना सबसे, तो इधर भी वन बाई टू हो जाएगा, इधर टू बाई टू हो जाएगा, इधर थ्री बाई टू हो जाएगा, इधर two by two, two by two और फाइव बाई टू हो जाएगा, माइनस फाइव बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब इधर आपका क्या हुआ, माइनस वन बाई टू हुआ, इधर जो आपका होगा वो वन होगा और अलग अलग होगा। देखो इधर टू बाई टू वन हो जाएगा और थ्री बाई टू इधर थ्री बाई टू हो जाएगा। तो आगे देखते हैं, इधर देखो इधर भी मैंने सब में से कॉमन लिया था, इधर वन और वन हो रहा था तो इधर भी सब में वन और वन आएगा। तो इधर देखो अब मैंने क्या किया था, इन दोनों को जोड़ा था तो इधर जोड़ा, इधर भी जोड़ा, तो इन दोनों को भी जोड़ना पड़ेगा। तो इधर कितना था, वन था, इधर माइनस वन बाई टू था तो वन बाई टू बचा, इधर माइनस वन प्लस वन इधर जीरो हो गया, फाइव बाई टू प्लस तो वन बाई टू हो गया माइनस में, ठीक है, सॉरी माइनस वन बचा।
इधर माइनस वन होगा क्योंकि देखो माइनस थ्री मतलब minus two by two minus one हो जाएगा। अब मुझे इधर मैं आर थ्री में क्या करूंगा, माइनस वन कॉमन ले लूंगा सबसे, तो मैं इधर आपका लिख देता हूं अलग से। इधर देखो प्लस वन हो जाएगा, इधर माइनस वन बाई टू होगा, प्लस वन बाई टू होगा। आप लोग जब करोगे तो आप लोग अलग अलग करना, ठीक है। अब देखो इधर मुझे क्या करना है, इधर जीरो चाहिए तो इधर थ्री आर थ्री करूंगा। देखो आर टू में लगाऊंगा, R two minus three R three, तो आपका जो मैट्रिक्स बनेगा तो one zero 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 one zero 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 one बना, और इसके बाद आपका जो इधर मैट्रिक्स बना वो क्या बना, one minus one minus three, इधर आपका minus R three minus three R three है ना, तो थ्री बाई टू, इधर फाइव बाई फोर वन, और इधर थ्री बचेगा, और इधर आपका minus one by four zero और वन बाई टू, ठीक है, इधर वन बाई टू ये रहेगा आपका जो मैट्रिक्स बनेगा वो आपका ये रहेगा। तो अब क्या हुआ, देखिए इधर आपका क्या बन गया, इधर आपका बन गया यूनिट मैट्रिक्स, उसके अपोजिट में जो मतलब जो इधर आपका करस्पॉन्डिंग यूनिट मैट्रिक्स था वो आपका क्या बन गया, इनवर्स। तो आपका जो इनवर्स बना वो क्या आया, minus one minus one minus three minus five by four minus one by four one zero three और वन बाई टू, ये आपका हुआ ए इनवर्स, ठीक है, रहेगा जो आपका वो रहेगा आपका ए इनवर्स आंसर। देखिए इनवर्स निकालने के दो तरीके हैं, एक Gauss Jordan Method से है और एक आपका फार्मूले बेस पे। आपको जो अच्छा लगे आप उससे करो, आपको कोई, कोई दिक्कत नहीं है। बस देखिए Gauss Jordan Method में आपको सिर्फ और सिर्फ रो और कॉलम के जो एलिमेंट्री ऑपरेशन है वो आना चाहिए, आपका आंसर हो जाएगा। अगर आप लोगों ने इसको यूनिट मैट्रिक्स नहीं बना पाए तो फिर आपका आंसर नहीं आएगा, इसलिए थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आप प्रैक्टिस करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए बहुत सारी प्रैक्टिस करने वाले हैं अपन, कोई समस्या नहीं है, आराम आराम से सब करेंगे। चलिए तो ठीक है, फिर अभी इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। जो अगला वीडियो आएगा उसमें आपको मैं रैंक बताऊंगा कि रैंक और मैट्रिक्स की रैंक कैसे फाइंड करते हैं, और एक नॉर्मल फॉर्म आता है मैट्रिक्स का रैंक बताने के लिए, तो अपन वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।